Welcome to our YouTube channel. आज है एक जून 2021, एक नए दिन के एक नए मंथ के करंट अफेयर्स की शुरुआत हम आज यहाँ पर करने वाले हैं। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। आज से आप एक चीज़ जरूर कर लीजिए कि आज एक नया मंथ है तो आपको लास्ट में जो टेस्ट का क्वेश्चन है ना वो आपको उसका रिप्लाई करना ही करना है। इससे आप ही को प्रॉफिट है। अगर आपके कल ट्वेंटी फाइव कमेंट्स जो है वो क्रॉस करता है तो कल आपके लिए मैं कल से आपके लिए एक सरप्राइज मैं आप लोगों के लिए लेके आने वाला हूं। एनिमेशन में होगा तो आप वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब जरूर करना चैनल को, ताकि यहां पर आपको हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके बेल आइकन को दबाकर। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के आपके पहले क्वेश्चन के साथ। गोवा स्थापना दिवस कब मनाया गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है। थर्टी मई को गोवा स्थापना दिवस की यहां पर स्थापना दिवस के रिगार्डिंग यहां पर मनाया गया। गोवा की स्थापना 30 मई उन्नीस सौ सत्तासी को हुई थी। यह भी एक काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर बन जाएगा एवरीवन। देश के नए वाणिज्य सचिव यानी कि कॉमर्स सेक्रेटरी कौन बने हैं? इसका जो राइट आंसर होगा ये होगा ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है, बी वी आर सुब्रमण्यम. ठीक है, देश के नए वाणिज्य सचिव के रूप में यानी कि कॉमर्स सेक्रेटरी के रूप में यहां पर चुने गए हैं B V R Subrahmanyam. Important question यहां पर बन जाएगा एवरीवन। अगला क्वेश्चन है, I A S B V R Subrahmanyam को मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स में सचिव बनाया गया है। बी वी आर सुब्रमण्यम 30 जून 2021 से इस पद पर नियुक्त होंगे और वे अनुप बधावन का स्थान लेंगे। यह भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इंडियन ब्रॉडकास्टिंग फेडरेशन का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? इसका जो राइट आंसर होगा ये होगा ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है, Indian broadcasting and digital foundation यानी कि आईबीडीपी। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा एवरीवन, आप इसे मोस्ट इंपॉर्टेंट में यहां पर नोट डाउन कर लेना। देखिए, ब्रॉडकास्टिंग का शीर्ष संगठन इंडियन ब्रॉडकास्टिंग फाउंडेशन ने अपने दायरे के विस्तार कर डिजिटल स्ट्रीमिंग सेवाओं को शामिल कर रहा है। इसीलिए अब इंडियन ब्रॉडकास्टिंग फाउंडेशन का नाम बदलकर Indian broadcasting and digital foundation यानी कि आईबीडीएफ कर दिया गया है। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा एवरीवन। अगला क्वेश्चन है, तसांग यिन हिंग माउंट एवरेस्ट की सबसे ऊंची चढ़ाई करने वाली, सबसे तेज चढ़ाई करने वाली दुनिया की पहली महिला बनी है। ये किस देश की है? तो नाम से ही आपको कंफर्म हो रहा होगा, ये चाइना की साइड की होंगी। ये हांगकांग से रिलेटेड करती हैं, हांगकांग से रिलेट करती हैं ये। देखिए यहां पर तसांग यिंग हंग ने 25 घंटे और 50 मिनट में रिकॉर्ड समय में माउंट एवरेस्ट को फतेह किया है और इसी के साथ वे माउंट एवरेस्ट पर सबसे तेजी से चढ़ाई करने वाली दुनिया की पहली महिला बन गई है। अगला क्वेश्चन है, विश्व पांच स्वास्थ्य दिवस यानी कि वर्ल्ड डाइजेस्टिव हेल्थ डे ये कब मनाया गया? तो ये हर साल मनाया जाता है 29 मई को। तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है। उद्देश्य क्या है इस दिन का मनाने का? इस दिन का उद्देश्य पाचन संबंधी जो रोग है, विकार है, उनके विषय में जन जागरूकता बढ़ाना। और विश्व पाचन स्वास्थ्य दिवस 2021 की जो इस बार की थीम है ये है यहाँ पर ओबेसिटी एंड ऑनगोइंग पेंडेमिक। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बन जाएगा एवरीवन। अगला क्वेश्चन है, युवा प्रधानमंत्री योजना को किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है? इसका जो राइट आंसर होगा ये होगा ऑप्शन नंबर ए, शिक्षा मंत्रालय के द्वारा। देखिए युवा का मतलब क्या होता है, इसके अलग-अलग वर्ड की अलग-अलग मीनिंग है। जैसे कि यंग, यू का क्या होगा अपकमिंग, we का क्या होगा यहां पर वर्सेटाइल्स, एंड ए का मतलब क्या होगा यहां पर ऑथर्स। यानी कि शिक्षा मंत्रालय के तहत उच्च शिक्षा विभाग के युवा लेखकों यानी कि जो यंग राइटर्स हैं उनको प्रशिक्षण करने के लिए युवा प्रधानमंत्री योजना को शुरू किया गया है। ठीक है, इस योजना, इस योजना युवा और नवोदित लेखकों जो कि 30 वर्ष से कम आयु के हैं उनको प्रशिक्षण करने के लिए एक लेखा परामर्श कार्यक्रम राइटिंग कंसल्टिंग प्रोग्राम है। इस योजना के तहत पढ़ने, लिखने और पुस्तक संस्कृत को पढ़ा जो बढ़ावा है वो यहां पर दिया जाएगा। रमेश पोखरियाल निशंक हमारे देश के कौन हैं? शिक्षा मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन है, सुब्रत भट्टाचार्य भट्टा भट्टाचार्जी को किस देश में भारतीय राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? यह है चिली देश के राजदूत के रूप में। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है यहां पर। सुब्रत भट्टाचार्जी वर्तमान में सब जो सर्बिया है इसमें भारतीय राजदूत के रूप में नियुक्त है। कौन सा संगठन स्टेफोर्ड सैन्य अभ्यास आयोजित कर रहा है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ये होगा नाटो। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है। देखिए रूस के साथ तनाव बढ़-, बढ़ने पर उत्तरी अटलांटिक जो संधि है, संगठन है यूरोप में, आ, स्टैंड फास्ट डिफेंडर 2021 वॉर गेम्स सैन्य अभ्यास आयोजित कर रहा है। इस युद्ध अभ्यास में नाटो सैन्य सैनिक, युद्धपोत और यहां पर विमान भाग ले रहे हैं। यह अभ्यास पूरे अंटार्कटिक यूरोप और काला सागर जो यहां पर ब्लैक सी है वहां पर उस क्षेत्र के अंदर आयोजित किए जाएंगे। इस अभ्यास का उद्देश्य सभी देशों में आपसी सहयोग और सैन्य शक्ति का प्रदर्शन करना है ताकि युद्ध जैसी स्थिति से निपटा जा सके। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने लक्ष्मी भंडार योजना को शुरू किया है? इसका राइट आंसर होगा option number A, West Bengal. देखिए इस योजना के तहत गरीब परिवार में ऐसी महिलाएं जो घर की मुखिया हैं उनको पांच सौ रुपए प्रति महीना भत्ता दिया जाएगा और अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों की महिलाओं को हजार रुपए प्रति माह के रूप में भत्ते के रूप में दिया जाएगा ताकि अर्थव्यवस्था को और अधिक मजबूत किया जा सके।
आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन है, यूएई का गोल्डन वीजा हासिल करने वाले पहले भारतीय अभिनेता कौन बने हैं? इनका नाम है option number D Sanjay Dutt. तो यहां पर डी आपका करेक्ट है। देखिए संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूएई, जहां पर थर्टीन वे जो आईपीएल है उसका संस्करण आयोजित किया गया था, ये गोल्डन वीजा हर किसी को नहीं देते हैं। यह एक ऐसा वीजा होता है जो खास वैश्विक हस्तियों को ही दिया जाता है। ये गोल्डन वीजा 10 साल के लिए जारी किए जाते हैं और इनका नवीनीकरण अपने आप ही हो जाता है। और संजय दत्त यूएई का गोल्डन वीजा हासिल करने वाले पहले भारतीय अभिनेता बन गए हैं। आज का आपके लिए जो टेस्ट का क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे अंतर्राष्ट्रीय एनी अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है? इसके लिए आपको कमेंट सेक्शन में इसका रिप्लाई करना होगा। वीडियो को 500 लाइक का हम टारगेट रखते हैं। देखिए वीडियो को लाइक करने से काम नहीं बनेगा, आपको वीडियो को शेयर भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो आप वीडियो को शेयर जरूर किया कीजिए। मैं आपको लिए ज्यादा के लिए नहीं बोल रहा, सिर्फ आप पांच ग्रुपों में इसे शेयर कीजिए, मेरे लिए इनफ है। Thank you everyone, bye guys.